Hello my dear friends, welcome to Gaurav IAS और मैं हूं अमित कुमार। यहां पर आपको एक बड़ी न्यूज़ के साथ आपके सामने आया हूं, जो कि अभी पोस्ट अभी हाल ही में आज ही अभी अभी upsc से उत्तर प्रदेश लोक सेवा संघ आयोग सेना अभी आई हुई है न्यूज़, डेट सीट डेट चेंज हो गई है इसके एग्जाम की। इसलिए मैं आपको सबसे पहले मैं सोच रहा था इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए यहाँ से gaurav ias की तरफ से, और क्या हमारे शेड्यूल होना चाहिए आगे चल के, आगे जब एग्जाम होना है हमारा उसको लेकर क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए और अभी हम क्या पढ़ेंगे उसके बारे में जानकारी होगी, और कैसे कब है डेट और कब हमें देना है एग्जाम, सब चीज़ों के बारे में हम जानकारी आप सबको देंगे। इससे पहले भी हमने कई बार चर्चा की है कि यह हमने बताया भी था अपनी क्लासेस में कि चेंज होना ही होना है, लेकिन शायद आपने क्लास नहीं ली हो, लेकिन हमने इस चीज़ में बताया था कि हम आगे ये चेंज होगी डेट। और यही नहीं, upsc बस नहीं, यूपी पीसीएस भी, पीएससी भी चेंज हो गया, सभी जगह के लगभग झारखंड पीएससी, यूपी पीएससी, राजस्थान पीएससी सभी चेंज हो चुके हैं शेड्यूल। और ये भी upsc का बचा था तो ये भी हो गया है 10 अक्टूबर को। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर देख लीजिए आप, ये है upsc का लेटर जो आया हुआ है, ठीक है। तो ये सभी के पास पहुंच भी गया हो, सभी कोई जानते हैं, निकाल तो सभी लेंगे upsc की वेबसाइट से, लेकिन मैं आपको और भी तरीके से दिखा देता हूँ एक एक करके, जो नहीं देखा वो भी देख सकते हैं इसमें, जो नहीं निकाल पाया। Rescheduling the rescheduling of the civil services preliminary examination 2021, ये कब हो गया देखो इसमें, ये कोविड की वजह से इन्होंने कहा है due to the prevailing condition caused by a novel corona virus COVID-19, the Union Public Service Commission has deferred the civil service preliminary examination 2021। जो preliminary है एग्जाम है वो रिशेड्यूल कर दिया गया है। रिशेड्यूल कब किया गया है वो 27 जून से ये कर दिया गया है 10 अक्टूबर को, 10 अक्टूबर को ये होगा अब एग्जाम, ये हेल्ड किया जाएगा। तो इसलिए इसमें अब आपके पास टाइम बहुत है। अभी जो जल्दी जल्दबाजी थी कि हम क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, क्या करें, बहुत कम टाइम है, और हम बैचेस भी बताते थे तो आपको लगता था कि बैच सर कर रहे हैं, कब पूरा होगा सिलेबस, कब नहीं होगा, बहुत सारी चीज़ें मन में आती थी। कुछ लोग इस तरीके से बैच नहीं ज्वाइन करते थे कि आ, पढ़ते थे नहीं थे कि हम कैसे होगा, और दिमाग में ये भी टेंशन भी थी कितनी जल्दी कैसे। अब आपके लिए रिलैक्स है और gaurav ias आपके लिए बहुत कम पैसे में आपके लिए बैचेस भी लाया है 2022 के लिए, 2021 के लिए भी। अब आपके पास टाइम इतना ज़्यादा है कि आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। हमारे यहाँ टेस्ट सीरीज, ये सारी मेंस पे प्रीलिम्स और एमसीक्यू सारा कुछ प्रोवाइड होता है। साथ में ऑनलाइन अगर लेते हैं क्लासेस तो ये आपके घर सारे हमारे नोट्स भी पहुँचाए जाते हैं, सारी चीज़ें हैं, उसकी भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। लेकिन इससे पहले हम चलते हैं स्ट्रेटजी अब हमारी क्या होनी चाहिए 2021 की, क्योंकि अब हो गया कब, ये अक्टूबर में पहुंच गया, 10 अक्टूबर तक की है, तो 10 अक्टूबर तक स्ट्रेटजी हमारी क्या होगी इसके बारे में हम यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। First of all we will start from The strategy. Strategy से हम स्टार्ट करते हैं कि क्या करना है, कैसे हम स्टार्ट करें। अब भी इससे आज से स्ट्रेटजी बना लो। अब देखो एक चीज आपको ध्यान देना, अगर UPSC के स्टूडेंट हो तो आप जरूर जानोगे, अब आपको स्कोरिंग का टाइम आ गया है कि आपको एक तो अब निखरने का टाइम आ गया। आपको अभी ये मत सोचना कि हमारा अब ऐसी सोचो कि 27 को ही एग्जाम है, 27 बढ़ गया है वो राइट है, लेकिन एक तैयारी बिल्कुल नहीं बंद करनी है। अगर प्रिपरेशन कम कर दी तो समझो आपके लिए समस्या खड़ी हो जाएगी कि इससे ना आगे चल के जो आने वाला है ना उसमें फिर आप लेजी फील करोगे, फिर नहीं, फिर लास्ट में यही तो, अ, 10 अक्टूबर को लेके चलेंगे तो बड़ा टेंशन लास्ट में फिर हौस-पौस होगा। और सारा जो चीज़ अभी तक किया है उसी तरह मेहनत बराबर रखिए, बस उस पर क्या है एक स्ट्रेटजी बनाइए कि जो अभी एकदम स्पीड से चल रहे थे उसको एक प्रॉपर तरीके से एक बराबर करके लय में और हर चीज़ के एक समझदारी से उसे आगे करना है, ठीक है। तो इस चीज़ को समझना है पहले से। अब स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए आपकी, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले देखो एक चीज, पिछली बार के एग्जाम में क्या होता, लास्ट एग्जाम का, मैं लास्ट एग्जाम का एग्जांपल देता हूं, इस बार वो नहीं होने वाला है। लास्ट एग्जाम में क्या हुआ था कि जो करंट था, जो 2022 में भी यही हुआ था, तो उसमें करंट जो आया था वो करंट नहीं आया। कारण उसमें क्या हुआ था, कारण क्यों नहीं आया, क्योंकि वहां पर भी रिशेड्यूल हुआ था, और रिशेड्यूल जब अचानक से होता है तो इन्हें लगता है तब तक UPSC का पेपर बन चुका होता है, ठीक है। पिछली बार पेपर इसका कंप्लीट हो चुका था, एग्जामिनेशन का वो पेपर बन चुका था, और इसके लिए उन्होंने क्या सोचा कि अगर एग्जामिनेशन का पेपर बन गया है और बनाना है हमें, वो नहीं था कोर्ट में क्योंकि चला गया था मामला कि ये बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं, तो उन्होंने इस हिसाब से सेट किया था पेपर कि अगर हमें रिशेड्यूल करना पड़ा तो हम इसमें करंट नहीं रखते। क्या नहीं करते, करंट नहीं रखेंगे, क्योंकि रिशेड्यूल कब किया गया था मालूम है आपको, सिर्फ 15 डेज बिफोर, 15 डेज पहले ही, 15 दिन पहले सिर्फ रिशेड्यूल हुआ था पिछली बार, इसलिए उन्होंने करंट नहीं रखा था, तो करंट नहीं उसमें आया। लेकिन इस बार करंट आएगा माय डियर, करंट इतना ज्यादा आएगा क्योंकि अभी से उन्होंने कितनी दिन पहले, ये सोचो कि 2 महीने पहले ही मान के चलो, जून अभी पूरा ही है, मई अभी चल रहा है, तो 2 महीने पहले अब पेपर बनने वाला ही था, क्योंकि अप्रैल के बाद ही स्टार्ट होता है पेपर, वहाँ वो बनना स्टार्ट होता है, तो पेपर बनने ही वाला था कि वो बना दिया। तो इस बार इस पर करंट रखेंगे, ये मत सोचना कि इसमें भी करंट नहीं रखेंगे, करंट तो आएगा ही आएगा, करंट आएगा, करंट को बिल्कुल नहीं छोड़ना। पिछली बार नहीं आया लेकिन इस बार करंट आएगा, राइट। और अब इसमें ध्यान से, एक तो ये आएगा, दूसरी बात अब इसमें कैसी कैसी सिचुएशन का इस बार का जो वेरिएंट है, भारत में कुछ ऐसी चीजें पाई गई कोविड से लेके और इस चीजों को, तो वो आप देख लेंगे, वो करंट का मामला हो गया, तो करंट आपको पढ़ना है। अब इसमें स्ट्रेटजी की बात करते हैं, स्ट्रेटजी क्या हो जानी चाहिए। अब आपकी स्ट्रेटजी क्या है कि जो 60 दिन वाली थी वो 60 दिन ना करके अब वही स्ट्रेटजी आपको आगे तक लेके चलना है। अब आप क्या करोगे इसमें, मैं आपको यहाँ पर सब कुछ बता देता हूं। अब आप सोचिए कि आप एक दिन में 8 घंटे की स्ट्रेटजी, मिनिमम 8 घंटे की आप बनाइए, 8 आवर्स की स्ट्रेटजी बना लीजिए पढ़ने के लिए।
आप, मैं गारंटी लेता हूं एट आवर्स की ये बनाइए और हमारी यहाँ क्लास लीजिए gaurav gaurav ias से, आप देखना आपका एग्जाम हम क्वालिफाई कराएंगे, इसकी गारंटी हम लेते हैं। अगर आपने स्ट्रेटजी फॉलो की और हमारे साथ पढ़ा आपने, तो क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? एक तरफ आपका टाइम टेबल मतलब टाइम होना चाहिए, दूसरा आपका यहाँ पर डे कर दो और डे के साथ इसमें सिलेबस कर दो, डे हो गया और यहाँ पर आपके सब्जेक्ट्स हो गए, ठीक है। इसमें आप करिए कि इसमें आप टू थर्टी यानी ढाई घंटे से लेकर तीन घंटे एक को दीजिए। यहां पर आप पढ़िए अच्छे से, आपको आपको पढ़ना है। इसमें आप पढ़िए ancient history Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ऐसे करिए। इसमें पढ़िए आप मॉडर्न, इसमें क्या पढ़ना है, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ना है। इसके बाद जो आपका ये है ट्यूज, इसके बाद थर्सडे, थर्सडे के बाद वेडनेसडे, वो फ्राइडे और सैटरडे और संडे, संडे को भी इसमें करिए काम। इसमें आप पढ़िए ancient history and medieval history. इसके बाद आप चलते हैं टू थर्टी टू, कम से कम इतने आवर्स पढ़ना है आपको, थ्री आवर्स। इसमें क्या करेंगे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, इसमें पढ़िए polity, polity which part is very important, कौन सा है ऐसा, तो आप कहोगे uh, जो आ चुका which has come in current affairs, जो करंट अफेयर्स में आया है उससे ज्यादा पढ़ना, ठीक है, रिलेटेड टू करंट अफेयर्स उसको ज्यादा पढ़ना है। और बाकी आप पॉलिटी तो पढ़िए पढ़िए, साथ में अब यहाँ पर आता है जैसे फ्राइडे, थर्सडे, सैटरडे, बस कम मत करना। आप सोचना कि हम एग्जाम जून को ही लेके चलना कि जून है, तो बस उस हिसाब से थोड़ा सा माइंड में तो आ ही जाता कि पेपर बढ़ गया, लेकिन आपको कम नहीं करना है स्ट्रेटजी उसकी, बिल्कुल भी कम। तो ये आपका फ्राइडे थर्सडे, वो फ्राइडे सैटरडे संडे, इसमें आप क्या करेंगे, सॉरी मैं यहाँ पर सैटरडे संडे है, मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, सैटरडे संडे सर, इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर इकोनॉमी कर दो, तो मेजर पार्ट आपके हो गए। इसके बाद अब यहाँ पर मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, यहाँ पर आप कर दो जियोग्राफी, और फ्राइडे सैटरडे सिर्फ दो दिन पढ़ो इसमें इन्वायरमेंट। इसके बाद आपको करना है, इसके बाद जो बचता है टाइम एक घंटे मिनिमम, एक घंटे आप Daily Current Affairs पढ़ो, आप साल भर का रिपीट कर डालो, आगे भी रोज का पढ़ते जाओ, पिछला रिपीट करते जाओ, करंट अफेयर्स डेली एक घंटे।
और संडे टू संडे कुछ नहीं करना, बाकी टाइम जो संडे का है ना, इसमें संडे तो सब चल ही रहा है, यहाँ फ्राइडे सैटरडे बस का इसका संडे बचेगा। और इसमें अब इस स्ट्रेटजी को आप लगातार कितना बन रहा है इस तरह से चलेंगे तो नौ घंटे दस घंटे टोटल हो रहा है। अगर इसके हिसाब से चलेंगे तो ये आपका आ, आ, देख लेते हैं, देख लीजिए साढ़े सात घंटे और प्लस एट थर्टी आवर्स पूरा बन रहा है, ठीक है। ये इतना और एक घंटे इसका मिला लो तो एट थर्टी बन रहा है। अगर इस वाले को लेकर चलेगा तो टेन आवर बन रहे हैं। चाहे जो आप कर लो उससे आपको ये एग्जाम हमें क्वालिफाई करना है हर हाल पे। अब देखो यहाँ पर अगर ये चीज़ें फॉलो करते हैं, साथ में हमारे यहाँ से क्लास लेते हैं पेड बैच, तो जो आपको दो से ढाई घंटे की क्लास होगी, ज़्यादा नहीं होगी मैक्सिमम। देखो ऑनलाइन में कोई ज़्यादा पढ़ नहीं पाता, तो हम कोशिश करेंगे एक से डेढ़ से दो घंटे की क्लास रहेगी, एक लेक्चर डेढ़ से दो घंटे का रहेगा और उसके हिसाब से हम तैयारी कराएंगे। यहाँ पर पीपीटी आपको मिलेगा, पीपीटी मिलेगी टाइप्ड, और आपको डाकू यहाँ से जो हमारे नोट्स वो आपको दी जाएंगी। तो मैं इससे पहले आपको यहाँ पर बताना चाहिए, चीज़ें आपको मिल गई, ये चीज़ आप स्क्रीनशॉट ले लो कि यहाँ से आपको पढ़ना है, ठीक है, राइट। इसके बाद यहाँ से देखो मैं आपको आप यहाँ के बैचेस के बारे में बता देता हूँ। gaurav ias में लेने से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा कि आप यहाँ पर पेड बैच लेंगे, राइट। तो यहाँ पर जो 2021 को हम अब फोकस करेंगे ज़्यादा, 2022 का भी फाउंडेशन है उसको भी करते रहिए, तब तक कोरोना शायद दूसरी साल इतना ज़्यादा नहीं रहेगा तो वो एग्जाम नहीं डिले हो, तब तक वैक्सीन तो पूरी हो ही चुकी होंगी, तो उसके मत सोचो कि अगले बार भी ऐसा चांस मिलेगा। ये चांस आपको सोचो कि आपके लिए ना भगवान ने बड़ा अच्छा सोचा है कि चलो जिसकी तैयारी नहीं थी वो अब कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर क्या करना, gaurav ias जो आपको दे रहा है वो क्या करेगा, देखो आप जब यहाँ हमारा बैच लेंगे 2021 का, अच्छा 2022 का, दोनों के बैच अलग अलग होंगे। जो आपके लेक्चर होंगे, लेक्चर वो आपका एक से डेढ़ घंटे का होगा, वन टू वन थर्टी आवर सिर्फ इतने का होगा, क्योंकि इससे ज़्यादा मोबाइल पे हम देख नहीं पाते, लैपटॉप पे। इसके बाद सारे सारा सब्जेक्ट सिलेबस पूरा कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, कंप्लीट कोर्स होगा, डाउट सेशन भी कराए जाएंगे, ठीक है, डाउट सेशन भी क्लियर होंगे। इसके बाद यहाँ से देखो टेस्ट सीरीज भी आपको फ्री मिलेगी, प्री मेंस दोनों की, प्री मेंस दोनों, और आप बिन ये भी इसी के साथ फ्री रहेगा। प्लस क्विज तो आप बिना उसके नहीं भी एडमिशन लेते तब भी क्विज आप कर सकते हैं, क्विज करते रहिए जिससे अपनी प्रिपरेशन बढ़ाते जाएं। और यहाँ से आपको स्टडी मटेरियल भी, अगर आप एडमिशन लेते हैं तो स्टडी मटेरियल आपको भेजा जाएगा, नोट्स जो है यहाँ की मटेरियल्स, और जो आ, और हमारा टेलीग्राम से जो डेली की क्लास का पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगा डेली। इतनी चीज़ें मिलेंगी, बहुत कम पैसे में ये मिलेगा आपको। और इस, इसका ये भी है, और हमारे यहाँ एडमिशन लेने पे अभी स्कॉलरशिप टेस्ट भी चल रहा है, तो उसमें भी आपको अभी छूट भी मिल रहा है। कम से कम अभी अभी हमारे यहाँ थर्टी परसेंट ऑफ चल रहा है, थर्टी परसेंट ऑफ है, इसमें से आपको फीस भी कम मिलेगी। उसके लिए आप विजिट करेंगे हमारी वेबसाइट पर gaurav I S dot com में, तो उसमें ज़रूर जाइएगा, ये सब देखिए, वहाँ से आप बैच लीजिए। बहुत एक्सपीरियंस टीचर हैं यहाँ पर जो आपको पढ़ाएंगे, वो मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। तो gaurav ias से यहाँ पर वो लाइव क्लासेस देख सकते हैं, एजुकेटर से अपने चैट कर सकते हैं, बात डेली लाइव क्लासेस होंगी जिसमें आप चैट करेंगे, एजुकेटर से बात कर सकते हैं, डिस्कशन में इंगेज हो सकते हैं, आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप देखेंगे आंसर राइटिंग, देखो मेंस की ये कराए जाएंगे आपको, जिससे आंसर राइटिंग डेली होगी, इंप्रूव अपने स्किल अपनी अच्छी कर सकते हैं, राइटिंग स्किल, और साथ में मेंस टेस्ट रीच कर लाइव टेस्ट अगर देते हैं क्विजेस इसमें, तो आपको क्या होगा, यहाँ पर अपनी प्रिपरेशन को बढ़ा सकते हैं, नेक्स्ट लेवल पर ले जाएंगे, और आपको daily detail analysis performance detail analysis मिलेगा आपको जो मिलेगा। उसके बाद हमारी वेबसाइट पर देखो आपको क्या क्या मिलता है, टेस्ट सीरीज मिलेगा, unlimited practice, personal feedback, PDF file, special separate section है जिसमें अपने फीडबैक दे सकते हो, ले सकते हो। और यहाँ से फेस ऑफलाइन के हमारे ये हैं, जब आप यहाँ से देखो इसमें दो ऑफर होंगे आपके, एक ऑफलाइन का एक ऑनलाइन का। और अगर दोनों चाहते हैं कि जब ऑफलाइन खुल जाएगा तो हम ऑफलाइन लेंगे, अभी हम ऑनलाइन लेने चाहते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास सभी तरीके के हैं, बस उनका रेट में अंतर है, प्राइस अंतर होगा, लेकिन बहुत सस्ता, सबसे मार्केट से सबसे सस्ता रहेगा, अच्छा रहेगा, क्वालिटी अच्छी रहेगी, ठीक है। इसके बाद फेस टू फेस क्लासेस होंगी। इतना भी सस्ता नहीं मानिए कि बिल्कुल भी सस्ता, लेकिन हाँ जो क्वालिटी देंगे तो उस हिसाब से उसकी फीस रखी गई है, इसमें आपको मिल जाए और हमें भी घाटा नहीं हो कि हम लोग भी इसमें काम कर रहे हैं, तो ज़रूरी होता है संस्थान के लिए भी जाए, क्योंकि बिना दक्षिणा गुरु दक्षिणा के ना, आप देख लो कि जो एकलव्य था उसको बिना गुरु दक्षिणा के कुछ नहीं मिला, उसने भी में एक अंगूठा कटाना पड़ता, आप तो अंगूठा तो देंगे नहीं, क्योंकि अंगूठा के बिना आजकल काम नहीं होता, थंब इंप्रेशन देना पड़ता सब जगह, है ना। आजकल लाइक का पहचान ही अंगूठा हो गया, पहले ये बहुत उसके लिए अंगूठा दिखाते थे, कुछ नहीं ठेंगा होता था, आज ये लाइक हो गया है। इसलिए आपको क्या करना है कि इसमें गुरु दक्षिणा तो कुछ देना पड़ेगा, तो उसके लिए है कि बहुत कम फीस रखी गई है, आप इसकी टेंशन ना लीजिए। साथ में हमारे यहाँ बेस्ट एजुकेटर से आपकी क्लासेस मिलेंगी ऑफलाइन भी, और साथ यहाँ पर देखिए आपके जो स्पेशल सेशन ऑनलाइन में भी ऑफलाइन में भी हम कराएंगे, जो कुछ फेमस पर्सनालिटीज़ हैं या ब्यूरोक्रेट्स हैं इस टाइप से, ठीक है। हमारे यहाँ जो फैकल्टीज आपको पढ़ाएंगी ऑनलाइन ऑफलाइन में वो है ए के चौधरी सर, जो आपको ethics, Indian society, internal security, social justice and social issues optional subject आपको पढ़ाते हैं, जो यहाँ से सबसे टॉप दिल्ली की फैकल्टी है मुखर्जी नगर के, आप इन्हें कई कोचिंगों में देखे होंगे। आलोक रंजन सर, ये इकोनॉमिस्ट हैं, ये भारत में से इकोनॉमिस्ट में नाम आता है इनका, ये चर्चा भी करते हैं, इनके आर्टिकल भी आते हैं न्यूज़पेपर में, तो ये हैं ऑप्शनल के इकोनॉमी पढ़ाते हैं और इंडियन इकोनॉमी पढ़ाते हैं। ये हूँ मैं अमित कुमार, और यहाँ पर आपको इन्वायरमेंट इकोलॉजी में पढ़ाऊंगा, आपको करंट अफेयर्स की मैं ही क्लास लेता हूँ, जियोग्राफी और जियोग्राफी ऑप्शनल भी पढ़ाता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि जियोग्राफी के साथ देखो इन्वायरमेंट तो ऐसे ही नॉर्मल है, करंट अफेयर्स भी मैं लेता हूँ। ये है आपके रामदयाल सर जो इंटरनेशनल रिलेशन आपको पढ़ाते हैं, अनिल कुमार ये आपको इंडियन इकोनॉमी पढ़ाते हैं, और साथ में इंडियन इकोनॉमी आपको आलोक रंजन सर भी पढ़ाएंगे। ये मत सोचना आपको यहाँ पर दो दो टीचर तीन तीन टीचर मिलेंगे, ठीक है। तो आलोक रंजन सर भी इंडियन इकोनॉमी पढ़ाते हैं, तो आपको इनसे अच्छा लगे तो इनसे पढ़िए, नहीं आलोक रंजन सर से पढ़िए।
हिस्ट्री का है, हिस्ट्री का देखिए यहाँ पर मोहित सर, मोहित सर हैं, एम के मोहित सर, ये आपको यहाँ हिस्ट्री जीएस का और ऑप्शनल दोनों पढ़ाते हैं, तो इनसे क्लासेस लें। और भी हमारी फैकल्टी है, उनके अभी नाम इसमें नहीं आए हैं, वो भी आपको बहुत जल्द इसमें दिखा दिए जाएंगे, ठीक है। और ये हमारा ऑफलाइन का ऑफिस है जहाँ पर आप जाकर इंक्वायरी कर सकते हैं। साथ में आप यहाँ पर हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये हमारी और भी क्वेरी चाहिए जो आपको नहीं मैं दे, दे पाया और आपके मन में कुछ है तो आप इस नंबर पे जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर है इनमें संपर्क करें, कॉन्टैक्ट करें, देन आप यहाँ से, और ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पर विजिट करके हमारी वेबसाइट के बारे में जानकारी यहाँ से क्या क्या चीज़ें उसमें मिल रही है उसमें भी अवेलेबल है, ठीक है। तो ये जरूर देखिए। थैंक यू गाइस, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, लाइव मिलेंगे मंडे से हम लोग लाइव आ रहे हैं। सभी लोग इंतजार करिए, सभी लोग टाइम पर आइए, सभी को शेड्यूल भेज दिया जाएगा और सभी लोग टेलीग्राम में भी शेड्यूल पहुंच जाएगा और आपके यूट्यूब में भी शेड्यूल भेज दिया जाएगा। मंडे से हम लोग लाइव होंगे। द हिंदू का सुबह आठ या नौ बजे जो भी होगा वो लाइव होगा। इसके बाद करंट की लाइव होगी शाम को, द हिंदू भी लाइव होगा, प्लस जियोग्राफी, हिस्ट्री सभी की लाइव क्लासेस होंगी। आप बिल्कुल भी देखना मत भूलिएगा, आइएगा जरूर टाइम पर। Okay guys, thank you, bye bye, best of luck. और पढ़ते रहिए, छोड़ना नहीं पढ़ाई कि आप लूज हो जाए, बिल्कुल भी ऐसा नहीं, ना ही आपको फ्री होना है कि आप अब हम आराम से कर सकते हैं, आराम नहीं करना है, आराम हराम है ये सोचिएगा, और हमें काम करना है, रुकना नहीं है, थकना मना है यहाँ पर, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर है। Okay guys, thank you, bye bye, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में बहुत जल्द।